नमस्कार दोस्तों, omniscient चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपने कल वाले वीडियो में देखा था कि भाई जो कहानी है, कहानी अगला मोड़ क्या ले रही है, शायद मैंने उसे अच्छे से नहीं, उसके कहानी को मैंने मिस कर दिया, कहानी को मैंने बताया नहीं। तो इस वीडियो में सिर्फ कहानी में बताऊंगा इस स्लाइड का, और अगले भी स्लाइड का जो है, मतलब इसके अगले वाले story है, इसको भी मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए, जिनको नहीं पढ़ना था एक बार पढ़ लीजिए, मैं तेज़ी से भी पढ़ूंगा। एक्चुअली पढ़ पढ़ कर भी पढ़ते समय एक तो इंग्लिश इसका ट्रांसलेट भी कर दूंगा ताकि आपको कहानी भी समझ में आए। अगला मोड़ कहानी का रिकैप ये है कि रिकैप ये है दोस्तों कि रिकैप में आप क्या समझते हैं। देखिए ये कहानी जो है an alien hand book का है और इसमें जो है एक दुकानदार, मतलब जो story है, ठीक है, story में जो है कि भाई एक कह सकते हैं ना कि जो पेट एनिमल बेच, पेट सेलर है, यानी जो जानवर बेचता है, बिल्ली बेचती है और बर्ड्स बेचते हैं, वही है। और वो हॉन्टेड है, ठीक है, हॉन्टेड है शॉप, और हॉन्टेड शॉप का ही कहानी आगे बढ़ रहा है। तो आगे आगे अगली कड़ी में क्या मिल रहा है इससे पहले आज दे, आप देखिए, और इसके पहले वाले में आपने मिस कर दिया तो ज़रूर देखिए। दोस्तों यहाँ पर पहला सेंटेंस लेते हैं, a words a words all right, इसका मतलब एक पक्षी ठीक है। The customers pointed, the customer pointed suddenly to a suspended cage which contain two snowy birds, ठीक है, doves how much for those, यानी दोस्तों कि ग्राहक ने अचानक एक लटके हुए पिंजरे की ओर इशारा कर किया और जिसमें दो बर्फीली पक्षी थे। कबूतर उनके लिए कितना है, मतलब पक्षी थे, वो कबूतर था, डोव्स था, और उनके लिए कितना, ऐसा उसने जो खरीदने वाला है ना उसने पूछा। नेक्स्ट है दोस्तों 55, देखिए 55 ये सब कन्वर्सेशन है डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच में बोल, बोलते हैं, इस तरह से आपको लग रहा होगा। Came to prompt answers and and a very reasonable price, they are a fine pair, they are a fine pair, ये सेंटेंस आप याद रखिएगा, दे आर फाइन फेयर। कैसे जो मैं बताऊं आपको कि यहाँ देखिए फाइव फिफ्टी यानी पचास, पाँच पचास, फाइव फिफ्टी, फाइव फिफ्टी का मतलब है कि अब उनका बोलने का तरीका ऐसा, हम लोग तो फिफ्टी फाइव बोलते हैं, लेकिन फाइव फिफ्टी चूँकि वह जाहिर सी बात है उस तरह से वर्ड्स है, ऑन्स और डॉलर्स की बात हो रही है। तो five fifty came the prompt answer, तुरंत उत्तर आया, ठीक है, came the prompt answer, five fifty came the prompt answer, तुरंत उत्तर आया, and a very reasonable price, और बहुत ही उचित कीमत है। वह एक, वे एक अच्छी जोड़ी है, they are fine fair, fine sorry they are fine pair, वे जो है एक अच्छा जोड़ा है, ठीक है। फाइव फिफ्टी फिर क्वेश्चन मार्क, यानी कि पचास, पचास, पाँच पचास। The man was the obviously crestfallen, वह आदमी स्पष्टता निराश था, ठीक है। He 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 hesitantly produced a five dollar bill, इसका मतलब है सो कि मैं आ, उस उसने झिड़कते हुए झिड़कते हुए पाँच डॉलर का बिल पेश किया। अरे the man was obviously crestfallen crestfallen मतलब कि बहुत ही वो क्या हुआ, निराश हो गया। वो आदमी स्पष्टता निराश था। क्रेस्टफॉलन मीन्स निराश, इसका मतलब कि निराश हो गया। He hesitantly produced a five dollar bill उसने झिड़कते हुए पाँच डॉलर का बिल पेश किया। I had like to I had like to have these birds मैं इन पक्षियों को लेना चाहता हूँ। But but this is all I this is all I have got लेकिन मेरे पास बस इतना ही है, केवल पाँच dollar just five dollars but this is but this is all I have got यानी कि लेकिन बस, लेकिन मेरे पास बस इतना ही है। लेकिन मेरे पास बस इतना ही है, इसका मतलब what this this is all I have got इतना याद रखिएगा, लेकिन मेरे पास बस इतना ही है। यहाँ मैं लिख दूँ इसका हिंदी, लेकिन लेकिन आ, लेकिन आ, मेरे पास, ठीक है, मेरे पास बस इतना ही है। ये ये है सो इसका इंग्लिश है but this is all I have got लेकिन बस मेरे पास बस इतना ही है। ये आप हमेशा यूज़ कर सकते हैं सेंटेंस को, मेरे पास बस इतना ही है, जस्ट फाइव डॉलर्स। अब देखिए mentally Mister Purcell made a quick calculations which told him that of that at a 50 cents reductions he could still reap uh, a TD, uh, TD profit. He smiled magnanimously. देखिए मानसिक रूप से श्री जो श्रीमान परसेल ने एक त्वरित गणना की, मतलब जोड़ हिसाब किताब दिमाग में किया और उसने उन्हें बताया कि 50 प्रतिशत की कटौती पर भी वह अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। वो उदारता पूर्वक मुस्कुराए। ठीक है, Mister dear man, if you want them that badly you can certainly have them for the five dollars. मेरे प्यारे आदमी, अगर तुम मतलब जो है, अगर तुम उन्हें इतनी बुरी तरह से चाहते हो तो तुम निश्चित रूप से उन्हें पाँच डॉलर में पा सकते हो। उनको फ़ायदा था। तो ये तो था दोस्तों कहानी। अब आगे वाले पार्ट में चलते हैं हम लोग।
तो दोस्तों omniscient चैनल में आपका फिर से स्वागत है और आज आप इस वीडियो में जो आपने अभी तक रिकैप कल वाले वीडियो को देखा, जो story को मैं पूरा करना चाह रहा था वो मैंने किया। तो दोस्तों how to read english, English words को कैसे सही से पढ़े, आप लगातार अगर बने रहेंगे हमारे साथ, हमारे तरह उच्चारण करते रहेंगे, सुनेंगे, तो english पढ़ने से आपको कोई रोक नहीं सकता। अगर आप आज तक को सुधीर चौधरी को इधर उधर की बातें करते सुन सकते हैं, फालतू के समय रील्स पे शॉर्ट्स पे देख सकते हैं, इधर उधर लोगों से बात कर सकते हैं, तो फिर ये उसी तरह का बात समझकर अपने जीवन को ज़रूर बदलिए। अब चलिए आगे वाले पार्ट में हम लोग पढ़ते हैं। दोस्तों पहले तो इनको मैं पढ़ दूं, लेकिन पढ़ने से पहले मुझे लगता है कि इसकी कहानी को मैं बता दूं ताकि आपको अच्छा लगे। लेकिन आ, होता क्या है कि कहानी बताने के चक्कर में जो है वर्ड्स जिनको पढ़ने से रिलेटेड रहता वो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो पहले मुझे लगता है कि भाई पढ़ ही देना चाहिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट तो है ही। देखिए, I will, I will take, एक के बाद ही है, take them. He laid his five dollars on the counter, E R को आर टी लगा टर, counter. Mister Purcell tottered on tiptoe, unhooked the cage, unhooked the cage and handed it to his customer. The man cooked, the man cocked his head to one side. देखिए लिसन में, लिसनिंग, लिसन में जो ये टी जो है ये फालतू का टी है। अब अंग्रेज क्यों लिखते हैं, मुझे पढ़ना ही नहीं, तो भाई लिसनिंग तो नहीं पढ़ना है, तो लोग क्यों पूरे दुनिया को बेवकूफ़ बना रहे हैं, ये मुझे नहीं पता है। जाहिर सी बात है पता करने की आवश्यकता नहीं। कुछ साइलेंट लेटर उन्होंने रखा है, साइलेंट लेटर क्यों रखा है, कैसे हुआ, इसकी एक अलग गाथा हो सकती है। लेकिन इंडिया में इसे कोई आवश्यकता नहीं, लिसनिंग पूरा इस तरह, इस तरह लिसनिंग लिखना चाहिए, नॉट टी। लेकिन चलिए कंपेयर टू, जाहिर सी बात है ब्रिटिशर्स या जो english मैन जो भी है उनके लिए। तो देखिए यहाँ टी जो है साइलेंट है, लिसनिंग I N G इंग है, इनका लगा तो निंग हो गया। Listening to the constant, T N T को टेंट, कंस्टेंट चिटरिंग है ना, चिटरिंग, इसे देखिए chittering the rushing scurry, scurry of the shop, scurry of the shop, that noise he blurted, है ना, blurted doesn't, doesn't it get you, noise, what noise. Mister Purcell looked, looked the surprised, he, he could, he could hear, he could hear nothing, nothing unusual, unusual, देखिए unusual the customer, customer glared, I mean all this caged stuff drives, You you crazy doesn't doesn't it? Mr. Purcell drew back. Either the man was insane or drunk. Drunk, he said hastily. Yes, yes, certain, A N K N, ten, certain, I L E, certainly, I guess so. Listen, इसमें भी देखिए टी है, लिसन, लिसन नहीं listen. The staring, staring eyes came closer, closer. How, how, O N G long, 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 long had you, long had you think, think it took, ये भी पार्ट है, took, took me make the five dollars. The mer-, merchant, merchant wanted to order, order him out of the shop, but oddly enough, U G H को फा बोलते हैं, enough, he could not, यानी couldn't, he heard himself, uh, dutifully. तो दोस्तों ये, uh, टेक्स्ट जो है इनको नहीं पढ़ना था वो पढ़े। अब चलिए हम लोग कहानी की ओर भागते हैं कि कहानी क्या कह रहा है। आगे आप अपने पिछले, अ, वाले में कहानी देखा, कहानी के रूप में मैंने बताया, अगले वाले में भी देखिए आप। दोस्तों ये देखिए आई विल टेक देम, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब है दोस्तों आई विल टेक देम का मतलब कि मैंने इन्हें ले जाने का निर्णय लिया है। एक्चुअली निर्णय है आई विल टेक देम, मैं इसे ले जाऊँगा, उन लोगों उसे ले जाऊँगा। आई ही, ही laid his five dollars on the counter, ठीक है, उसने अपने पाँच डॉलर काउंटर पर रख दिए, है ना। ही laid, he laid his five dollars on the counter, उसने लेड मीन्स रखना, तो ही ले, उसने अपने पाँच डॉलर काउंटर पर रख दिए, ठीक है। नेक्स्ट जो है दोस्तों, Mister Purcell tottered on the tip top, unhooked the cage and handed it to his customer, ठीक है। मिस्टर पर्सल ने पंजों के बल लड़खड़ाते हुए पिंजरे का हुक खोला और उसे अपने ग्राहक को सौंप दिया। आगे देखिए दोस्तों, the man, the man cocked his head to on to one side, listening, listening to the constant chittering, the rushing scurry of the shop. देखिए कितना इजी है दोस्तों। और कहने का मतलब है दोस्तों कि उसे और उसे अपने ग्राहक को सौंप दिया। देखिए उस आदमी ने अपना सिर एक तरफ झुका लिया, है ना। The man cocked his head one side, the man cocked his head one side, यानी उस आदमी ने अपना सिर एक तरफ झुका लिया और दुकानदार की लगातार होने वाली खट खटपट भाग दौड़ वाली आवाज़ को सुनने लगा। वह शोर, वह बड़बड़ाया, ठीक है, आ, क्या यह तुम्हें समझ नहीं आता, ठीक है। दैट नॉइज, यहाँ पर देखिए वह सुना और यहाँ पर ही ही blurted doesn't it get it, doesn't it get you, क्या यह तुम्हें जो है समझ नहीं आता। आगे देखिए नॉइज, यहाँ पर देखिए नॉइज शोर, व्हाट शोर, व्हाट नॉइज मतलब कि शोर, क्या शोर, कैसा शोर। Shri mister Purcell looked surprised, Shri Purcell जो है आश्चर्यचकित दिखे। He could hear nothing unusual, वह कुछ भी असामान्य नहीं सुन सके। The customer, the customer glared, ग्राहक ने घूर कर देखा। I mean, I mean all the all this cage stuffed, मेरा मतलब है कि यह सब पिंजरे में बंद सामान है, यह तुम्हें पागल कर देगा ना। ड्राइव्स, देखिए ड्राइव्स, ड्राइव, ड्राइव्स यू क्रे यू, देखिए यहाँ से drives you crazy doesn't doesn't it, यह तुम्हें पागल कर देगा ना, कर दे, कर देता है, है ना, मतलब बोल रहे थे उस पिंजरे को देखकर। मिस्टर पर्सल ड्रू बैक, यहाँ देखिए mister Purcell drew back, mister Purcell पीछे हट गए, या आइदर या द मैन वॉज इनसेंस, या तो वह पागल, या तो वह आदमी पागल था, और ड्रंक या पिए हुए था, नशे में था। ही सेड हैसिटली, हैसिटली, ठीक है, आ, उन्होंने झट से कहा, यस यस, हाँ हाँ, सर्टेनली, निश्चित, आई गेस सो, निश्चित रूप से मुझे ऐसा लगता है। लिसन सुनो, देखिए लिसन सुनो, the staring eyes came closer, घूरती निगाहें करीब आ गई। हाउ लॉन्ग हैड यू, आपको क्या लगता है। Think think it took me to make the five dollars, मुझे पाँच डॉलर कमाने में कितना समय लगा।
The merchant wanted to order him out the out of the shop. व्यापारी उसे दुकान से बाहर निकालना चाहता था। बट बट ऑडली एनफ, लेकिन अजीब बात है, वह नहीं कर सका। ही कुडंट, अब इसे लिख लीजिए, याद कर लीजिए, ही कुडंट, वह नहीं कर सका। उन्होंने स्वयं को कर्तव्यनिष्ठ से सुना। ही हर्ड हिमसेल्फ ड्यूटीफुली, उसने उन्होंने स्वयं को कर्तव्यनिष्ठ रूप से सुना। तो दोस्तों अब देखिए यहाँ तक जो मैंने बताया, और इस वीडियो में अब चूँकि सोलह मिनट हो गया, अगर मैं आगे बताऊंगा तो फिर ये वीडियो जो है लंबा हो जाएगा, बत्तीस मिनट का हो जाएगा, क्योंकि पंद्रह सोलह मिनट का समय और लगने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक रखते हैं, क्योंकि न सिर्फ एक चीज़ और मैं आपको यहाँ बताऊँ, कुछ पार्ट ज़रूर बताऊँगा, कुछ हट कर बताऊँगा जो कि आपके काम आ सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे दोस्तों english जो है, english क्या है, जैसे देखिए जैसे दोस्तों english जो है क्या है, ये english जो है story के रूप में समझिए। मान लीजिए कि पुर्तगाली आए थे चौदह सौ अंठानवे में, ठीक है, पुर्तगीज आए थे, पुर्तगाली चौदह सौ अंठानवे में आए थे, तो सिलसिला यहाँ से शुरू होता है। अब जाके जो है उन्नीस कह सकते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत में रहे, ठीक है। और इस दरमियान जो है चौदह सौ यानी कि कह सकते हैं दोस्तों, भले राज रहा ना रहा, व्यापार ही करने आए थे पंद्रह सौ में, तो चार सौ, साढ़े चार सौ साल, जी हाँ, सौ साढ़े चार सौ साल, चार सौ पचास साल, भाई लंबा दौर होता है ना, कहाँ फोर्टीन है ना, फिफ्टीन सेंचुरी, कहाँ ट्वेंटी सेंचुरी, तो चार पाँच चार सौ पचास साल तक अंग्रेज रहे। ये आप कभी सोचते हैं क्या कि चार सौ पचास साल तक कमोबेश कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इंडिया में रहे? तो ये चार सौ पचास साल भाई छोटा साल नहीं होता। और इसमें दोस्त कितने कैसे कैसे ये इस भाषा ने जो है करवटें बदली है, किस तरह से हमारे रग रग में बस गया है, और किस तरह से हमारे जीवन में इतना है कि भाई आप इसे निकाल नहीं सकते। अब कितना भी कहें कि इंडियन है तो भाई हम इंडियन हैं, और हम इंडियन का सबसे बड़ा एक गुण है, हम भारतीय होने का सबसे बड़ा गुण है कि सभी जो अच्छे चीज़ होते हैं, कुछ, कुछ भी हो दुनिया का, कुछ भी हो, हम लोग एक्सेप्ट करते हैं, बुरे चीज़ को छोड़ते हैं और अच्छे चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं। यही हमारा जो है, चाहे इंडिया में रहने वाला कोई भी हो, किसी धर्म समुदाय से, वो ऐसा ही करते हैं और करेंगे भी। तभी तो इतनी भाषाएं, इतना दोस्तों धर्म इस देश में पन पर पनपा, ठीक है। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, अगर ये हिंदू देश रहा, कभी ना कभी हिंदू राष्ट्र रहा, सदियों से तो यही हुआ, हिंदू राष्ट्र रहा, तभी तो धीरे धीरे करके जो है अरबी आए, ठीक है, अरबी आए, फिर जो है मुस्लिम आए। अब भाई मुस्लिम मतलब लैंग्वेज की बात हो रहा है तो उर्दू आया बाद में, और हालाँकि उर्दू का जन्म भी इंडिया में ही हुआ। फिर अंग्रेजी जो है, अंग्रेजी का आया, अंग्रेजी आया, पुर्तगीज़ आया, अंग्रेजी भी है, और स्पेनिश है, बहुत सारे लैंग्वेज आए। और अपने यही जो है लैंग्वेज में बहुत सारा मिक्सअप होते गया और इन्हीं सब भाषाओं को, क्योंकि हमारा भाषा तो मूल रूप से जो है अपभ्रंश के बाद, अपभ्रंश के बाद ये दोस्तों अपभ्रंश जो है मेन भाषा है और इसी से निकला है संस्कृत, ठीक है, संस्कृत निकला। और संस्कृत के बाद जो दोस्तों जैसी बात पाली भाषा आया, पाली भाषा आया। लेकिन हम लोग तो भाई ये सब बोल रहे थे, लेकिन बाद में दोस्तों हिंदी इसी से निकला हुआ भाषा है देवनागरी में और बदलते गया भाषा है भाषा है। तो एक कहानी है, 450 साल इतना ही ऐसे ही नहीं जाने दे सकता है, कहीं ना कहीं हमारे आपके रग में है और इसको हम लोग को पकड़ के रखना चाहिए। क्यों नहीं पकड़े, जब हम लोग इतनी भाषाओं को रख रहे हैं और आज जो है english भी रख ही रहे हैं, तो अच्छे से रखें तो ज़्यादा अच्छा काम करेगा, है ना। तो दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक। Don't miss the next video, क्योंकि अगला वीडियो भी इंटरेस्टिंग हो सकता है, कुछ फैक्ट्स की बातें ज़रूर होगी। धन्यवाद, थैंक्स वॉचिंग।